नमस्कार सभी को। आज हम सुनने वाले हैं क्लास नाइन्थ की हिंदी की बुक स्पर्श का फ़र्स्ट चैप्टर, जिसका नाम है दुख का अधिकार। इसे लिखा है श्री यशपाल जी ने। तो चलिए सबसे पहले हम यशपाल जी के बारे में कुछ जान लेते हैं। श्री यशपाल का जन्म फिरोज़पुर छावनी में सन 1903 में हुआ था और इन्होंने अपनी आरंभिक शिक्षा यानी कि जो प्राइमरी एजुकेशन थी वो इन्होंने स्थानीय स्कूल में और उच्च शिक्षा लाहौर में पाई थी, यानी कि उनकी हायर एजुकेशन हुई थी लाहौर में, हाई स्कूल कह सकते हैं, सेकेंडरी और हाई स्कूल। यशपाल विद्यार्थी काल से ही क्रांतिकारी गतिविधियों में जुट गए थे। अमर शहीद भगत सिंह आदि के साथ मिलकर इन्होंने भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। अब जैसा कि हम इनके जन्म के ईयर से हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्योंकि ये 1903 में बॉर्न हुए थे तो उस वक्त भारत आज़ाद नहीं हुआ था, इसलिए उस समय हर जगह पर सिर्फ यही बात चलती रहती होगी कि किस तरह से भारत को आज़ाद किया जाए। और इसीलिए क्योंकि ये स्कूल के स्टूडेंट थे उस वक्त, तो स्कूल टाइम से ही ये क्रांतिकारी गतिविधियों में जुटे जुट गए थे और इन्होंने भग-, भगत सिंह जी के साथ भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन में भाग भी लिया था। अ, इनकी कुछ प्रमुख कृतियाँ हैं, यानी इनके कुछ इम्पोर्टेंट क्रिएशंस जो बहुत ही फेमस हुए वो हैं देशद्रोही, पार्टी कॉमरेड, दादा कॉमरेड, झूठा सच तथा मेरी तेरी और उसकी बात, ज्ञानदान, तर्क का तूफान, पिंजड़े की उड़ान, फूलों का कुर्ता, उत्तराधिकारी और सिंहावलोकन। मेरी तेरी उसकी बात पर यशपाल को साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। और यशपाल जी की कहानियों में कथा रस सर्वत्र मिलता है। कथा रस यानी कि कहानी को पढ़ने में जो एक आनंद आता है, जो एक रस आता है, वो इनकी सभी कहानियों में मिलता है। यशपाल, अ, वर्ग संघर्ष, मनोविश्लेषण और पैना व्यंग इनकी कहानियों की विशेषताएं हैं। यानी वर्ग संघर्ष यानी कि, अ, सोसाइटी के जो डिफरेंट, अ, वर्ग यानी ग्रुप्स होते हैं उनका, उनकी लाइफ कितनी स्ट्रगलिंग होती है और हम कैसा सोचते हैं, लोगों की सोच कैसी होती है, और पैना व्यंग यानी कि क्रिटिक्स जिसे हम कहते हैं, ये सब टॉपिक्स इनकी स्टोरीज़ के, अ, इम्पॉर्टेंट पार्ट हैं या कह सकते हैं कि इनकी स्टोरीज़ की कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि इन, इन्हीं टॉपिक्स पर बेस्ड इनकी कहानियाँ अधिकतर होती हैं। यशपाल यह मानते रहे कि समाज को उन्नत बनाने का एक ही रास्ता है, सामाजिक समानता के साथ-साथ आर्थिक समानता।
सामाजिक समानता के साथ आर्थिक समानता, इसका मतलब ये है कि यशपाल जी को ऐसा लगता था कि कोई समाज तभी डेवलप हो सकता है जब वहाँ पर रहने वाले लोग सिर्फ सामाजिक समानता ही ना रखें, बल्कि आर्थिक यानी कि इकोनॉमिकली भी सेम होने चाहिए, यानी कि कोई अमीर गरीब नहीं होना चाहिए, सब इक्वल होने चाहिए, सबकी इनकम इक्वल होनी चाहिए। तो जिस तरह से इंडिया में बहुत सारी कैटेगरीज बनी हुई हैं और उनको कुछ बेनिफिट्स दिए जाते हैं, तो सेम इसी तरह होने लगता था कि ऐसे ही बेनिफिट्स इकोनॉमिकली भी लोगों को मिलने चाहिए। यशपाल ने अपनी रचनाओं में हिंदी के अलावा उर्दू और अंग्रेज़ी के शब्दों का भी बेहिचक प्रयोग किया है। बेहिचक मतलब कई लेखक ऐसा सोचते हैं कि अगर वो किसी एक लैंग्वेज में दूसरी लैंग्वेज को मिक्स करेंगे तो उनकी स्टोरीज़ चलेंगी नहीं, लेकिन इन्होंने अपनी हिंदी की कहानियों में भी उर्दू और इंग्लिश के शब्दों का बहुत ही आराम से बिना डरे प्रयोग किया है और उनकी कहानियाँ बहुत फेमस भी हुई। ये जो कहानी है दुख का अधिकार, इसमें उन्होंने देश में फैले अंधविश्वासों और ऊंच नीच के भेदभाव को बेनकाब करते हुए यह बताया है कि दुख की अनुभूति सभी को समान रूप से होती है, चाहे वो गरीब हो या अमीर हो। और ये कहानी धनी लोगों की अमानवीयता और गरीबों की मजबूरी को भी पूरी गहराई से उजागर करती है। यानी जो अमीर लोग होते हैं वो कितने अनह्यूमन होते हैं और गरीब लोगों की की क्या-क्या मजबूरियाँ होती हैं, उस पर बहुत ही गहराई से इस पर इस इस कहानी में बताया गया है। यह सही है कि दुख सभी को तोड़ता है, दुख में मातम मनाना हर कोई चाहता है, दुख के क्षण से सामना होने पर सब अवश हो जाते हैं, पर इस देश में ऐसे भी अभागे लोग हैं जिन्हें न तो दुख मनाने का अधिकार है और ना ही अवकाश है। यानी दुख मनाने का हक तो है ही नहीं और उसके अलावा कोई छुट्टी भी नहीं है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं हमारा ये पाठ दुख का अधिकार। मनुष्यों की पोशाकें उन्हें विभिन्न श्रेणियों में बांट देती हैं। यानी जब इंसान कुछ एक तरह के कपड़े पहनता है तो उससे ही हम उसकी श्रेणी का अंदाज़ा लगाते हैं। जैसे अगर किसी व्यक्ति ने बहुत अच्छे कपड़े पहने हैं तो हम उसे अमीर समझते हैं, और अगर किसी ने थोड़े गंदे या फटे कपड़े पहने हैं तो हम उसे गरीब समझते हैं। और अक्सर होता भी ऐसा ही है। प्राय पोशाक ही समाज में मनुष्य का अधिकार और उसका दर्जा निश्चित करती है। ये बात आप सभी बहुत अच्छे से महसूस करते होंगे कि अगर आपने कभी देखा हो तो बड़े-बड़े होटलों में जब गेट पर कोई गार्ड होते हैं और कोई बहुत ही अमीर सा दिखने वाला इंसान आता है तो उसे किस तरह से ट्रीटमेंट दिया जाता है, और अगर कोई नॉर्मल सा इंसान आता है जिसके कपड़े बहुत सादे से हैं और वो दिखने में बहुत अमीर नहीं है तो उसके साथ अलग तरह से व्यवहार किया जाता है, क्योंकि हर कोई कपड़ों को देखकर ये अंदाज़ा लगाता है कि सामने वाला इंसान अमीर है या गरीब है, और फिर उसके साथ अधिकतर व्यवहार भी उसी प्रकार से ही किया जाता है। वह यानी पोशाक हमारे लिए अनेक बंद दरवाजे खोल देती है, परंतु कभी ऐसी भी परिस्थिति आ जाती है कि हम ज़रा नीचे झुककर समाज की निचली श्रेणियों की अनुभूति को समझना चाहते हैं। उस समय यह पोशाक ही बंधन और अड़चन बन जाती है। यानी अगर कोई बहुत अमीर व्यक्ति है, बहुत ही अच्छे कपड़े पहने हुए हैं, तो उसे ये अधिकार भी नहीं है कि वो किसी गरीब के साथ रुक कर या बैठकर बातचीत कर ले, क्योंकि ऐसे समय में वो पोशाक ही उसके लिए अड़चन बन जाती है। जैसे वायु की लहरें कटी हुई पतंग को सहसा भूमि पर नहीं गिर जाने देती, उसी तरह ख़ास परिस्थितियों में हमारी पोशाक हमें झुक सकने से रोके रहती है। ऐसा ही कुछ इस कहानी में बताया गया है। बाज़ार में फुटपाथ पर कुछ खरबूजे डलिया में और कुछ ज़मीन पर बिक्री के लिए रखे जान पड़ते थे। बिक्री यानी बेचने के लिए। खरबूजों के समीप एक अधेड़ उम्र की औरत बैठी रो रही थी। खरबूजे बिक्री के लिए थे, परंतु उन्हें खरीदने के लिए कोई कैसे आगे बढ़ता। खरबूजों को बेचने वाली तो कपड़े से मुंह छिपाए, सिर को घुटनों पर रखे फफक फफक कर रो रही थी। पड़ोस की दुकानों के तख्तों पर बैठे या बाजार में खड़े लोग घृणा से उसी स्त्री के संबंध में बात कर रहे थे। घृणा यानी हेट्रेड से। उस स्त्री का रोना देखकर मन में एक व्यथा सी उठी, पर उसके रोने का कारण जानने का उपाय क्या था। फुटपाथ पर उसके समीप बैठ सकने में मेरी पोशाक ही व्यवधान बन खड़ी हो गई। यानी यहाँ लेखक ये कह रहे हैं कि उन्होंने इतनी अच्छी पोशाक पहनी हुई थी कि उस स्त्री के साथ बैठकर उसका हालचाल पूछने में उन्हें परेशानी हो रही थी, क्योंकि वे तो बहुत अमीर थी, दिख रहे थे अपने कपड़ों से थे भी, और वो औरत बहुत गरीब थी, पर उस पोशाक की वजह से वो वहाँ रुककर उसका हालचाल नहीं पूछ पा रहे थे। एक आदमी ने घृणा से एक तरफ थूकते हुए कहा, क्या ज़माना है, जवान लड़के को मरे पूरा दिन नहीं बीता और यह बेहया दुकान लगा के बैठी है।
दूसरे साहब अपनी दाढ़ी खुजाते हुए कह रहे थे, अरे जैसी नीयत होती है, अल्लाह भी वैसी ही बरकत देता है। सामने के फुटपाथ पर खड़े एक आदमी ने दिया सलाई की तीली से कान खुजाते हुए कहा, अरे इन लोगों का क्या है, ये कमीने लोग रोटी के टुकड़े पर जान देते हैं। इनके लिए बेटा बेटी, खसम लुगाई, धर्मीमान सब रोटी का टुकड़ा है। परचून की दुकान पर बैठे लाला जी ने कहा, अरे भाई, उनके लिए मरे जिए का कोई मतलब न हो, पर दूसरे के धर्म ईमान का तो ख्याल करना चाहिए। जवान बेटे के मरने पर तेरह दिन का सूतक होता है और वह यहाँ सड़क पर बाजार में आकर खरबूजे बेचने बैठ गई है। हजार आदमी आते जाते हैं, कोई क्या जानता है कि इसके घर में सूतक है? कोई इसके खरबूजे खा ले तो उसका ईमान धर्म कैसे रहेगा? क्या अंधेर है। पास पड़ोस की दुकानों से पूछने पर पता लगा, उसका तेईस साल का जवान लड़का था। घर में उसकी बहू और पोता पोती हैं। लड़का शहर के पास डेढ़ बीघा भर ज़मीन में कछियारी करके परिवार का निर्वाह करता था। खरबूजों की डलिया बाजार में पहुंचाकर कभी लड़का स्वयं सौदे के पास बैठ जाता, कभी माँ बैठ जाती। लड़का परसों सुबह मुंह अंधेरे बेलों में से पके खरबूजे चुन रहा था। गीली मेड़ की तरावट में विश्राम करते हुए एक सांप पर लड़के का पैर पड़ गया। सांप ने लड़के को डस लिया। लड़के की बुढ़िया माँ बावली होकर ओझा को बुला लाई। झाड़ना फूकना हुआ, नागदेव की पूजा हुई। पूजा के लिए दान दक्षिणा चाहिए। घर में जो कुछ आटा और अनाज था दान दक्षिणा में उठ गया। माँ, बहू और बच्चे भगवाना से लिपट लिपट कर रोए, पर भगवाना जो एक दफे चुप हुआ तो फिर न बोला। सर्प के विष से उसका सब बदन काला पड़ गया था। जिंदा आदमी नंगा भी रह सकता है, परंतु मुर्दे को नंगा कैसे विदा किया जाए? उसके लिए तो बजाज की दुकान से नया कपड़ा लाना ही होगा, चाहे उसके लिए माँ के हाथों के छन्नी ककना ही क्यों ना बिक जाएं। भगवाना परलोक चला गया। घर में जो कुछ चूनी भूसी थी सो उसे विदा करने में चली गई। बाप नहीं रहा तो क्या, लड़के सुबह उठते ही भूख से बिलबिलाने लगे। दादी ने उन्हें खाने के लिए खरबूजे दे दिए, लेकिन बहू को क्या देती? बहू का बदन बुखार से तवे की तरह तप रहा था। अब बेटे के बिना बुढ़िया को दुअन्नी चवन्नी भी कौन उधार देता। बुढ़िया रोते रोते और आंखें पोंछते पोंछते भगवाना के बटोरे हुए खरबूजे डलिया में समेट कर बाजार की ओर चली। और चारा भी क्या था। बुढ़िया खरबूजे बेचने का साहस करके आई थी, परंतु सिर पर चादर लपेटे, सिर को घुटनों पर टिकाए हुए फफक फफक कर रो रही थी। कल जिसका बेटा चल बसा, आज वह बाजार में सौदा बेचने चली है।
हाय रे पत्थर दिल। उस पुत्र वियोगिनी के दुख का अंदाज़ा लगाने के लिए पिछले साल अपने पड़ोस में पुत्र की मृत्यु से दुखी माता की बात सोचने लगा। वह संभ्रांत महिला पुत्र की मृत्यु के बाद अढ़ाई मास तक पलंग से उठ न सकी थी। उन्हें पंद्रह पंद्रह मिनट बाद पुत्र वियोग से मूर्छा आ जाती थी और मूर्छा न आने की अवस्था में आँखों से आँसू नहीं रुकते थे। दो दो डॉक्टर हरदम सिरहाने बैठे रहते थे। हरदम सिर पर बर्फ़ रखी जाती थी। शहर भर के लोगों के मन उस पुत्र शोक से द्रवित हो उठे थे। जब मन को सूझ का रास्ता नहीं मिलता तो बेचैनी से कदम तेज हो जाते हैं। उसी हालत में नाक ऊपर उठाए राह चलतों से ठोकरें खाता मैं चला जा रहा था। सोच रहा था, शोक करने, गम मनाने के लिए भी सहूलियत चाहिए और दुखी होने का भी एक अधिकार होता है। तो यहाँ समाप्त होती है हमारी ये कहानी दुख का अधिकार। और अगले ऑडियो में हम डिस्कस करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स। तो चलिए फिर अब हम इस ऑडियो को यहीं समाप्त करते हैं और फिर मिलेंगे अगले ऑडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।